Nagpur में शगुन मांगने आए किन्नरों के चार गुट में जमकर मारपीट हो गई। रविवार की सुबह बैरामजी टाउन के गोंडवाना चौक के पास हुई वारदात से तनाव निर्माण हो गया। सदर पुलिस ने चारों गुट के खिलाफ मामला दर्ज कर पंद्रह किन्नरों को गिरफ्तार किया है।
गोंडवाना चौक निवासी एक संभ्रांत व्यापारी परिवार में संतान का जन्म होने पर पारिवारिक समारोह आयोजित किया गया था। सुबह 11 बजे किन्नरों का एक समूह शगुन मांगने के लिए वहां आया। जो ही यह गुट जाने लगा, तभी अन्य तीन गुट भी आ गए। वे भी पैसे मांगने लगे। आयोजकों द्वारा पहले गुट को शगुन की राशि दिए जाने के बताने के बाद चारों गुट उलझ गए। सीमा विवाद को लेकर देखते ही देखते उनमें मारपीट होने लगी। चारों गुट ने अपने साथियों को बुला लिया, जिसके बाद लात घूसों की बरसात शुरू हो गई। सड़क पर ही यह वाकया होने से जाम लग गया। पिछले कुछ समय से किन्नरों को लेकर पुलिस का सिरदर्द बढ़ा हुआ है। ट्रैफिक सिग्नल पर किन्नरों को वाहन चालकों से पैसे मांगते हुए देखा जाता है। कई मौकों पर तो किन्नर अभद्रता पर भी उतर जाते हैं। बीते सप्ताह पुलिस आयुक्त ने थानेदारों को चौराहों पर सक्रिय किन्नरों के खिलाफ सख्त कार्रवाई करने के निर्देश दिए थे, जिसके बाद हालात कुछ हद तक बदले हैं। परंपरागत किन्नर किसी भी सूरत में मारपीट अथवा विवाद नहीं करते हैं। जानकारों के अनुसार कई अवांछित तत्व किन्नर की आड़ में उगाही करते हैं, इससे ही माहौल खराब हुआ है।